हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel competitiveallsolution में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति को ज्ञात करना सीखेंगे। ये एक्सरसाइज चार दशमलव चार N C E R T class tenth math का सवाल है और इसे जो है बहुत ही आसानी तरीके से समझाया जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। क्वेश्चन है two x square minus three x plus five equal to zero, यानी कि इस टाइप का क्वेश्चन दिया रहता है, दो नंबर या चार नंबर में पूछता है जो मूलों की प्रकृति बताइए। तो उनको सोल्व करने से पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट जान लेते हैं जो मूलों की प्रकृति क्या होता है। तो मूलों की प्रकृति में फ्रेंड्स होता क्या है, जो आप डिस्क्रिमिनेंट जानते होंगे। डिस्क्रिमिनेंट मतलब होता है विवेचक या विविधकर, इसका फॉर्मूला होता है B square minus four A C, ठीक है। अगर इसका मान जो है डी का मान अगर पॉजिटिव में आ जाए तो मूल वास्तविक और असमान होगा। अगर डी का मान यानी कि विवेचक का मान अगर माइनस में आ जाए तो मूल वास्तविक नहीं होगा, और अगर डी का मान जीरो आ जाए तो मूल वास्तविक और बराबर होगा। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स, लिखेंगे हल, ठीक है। Two x square minus three x plus पाँच बराबर जीरो। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे ए का मान, ठीक है, क्योंकि द्विघात समीकरण में जो होता है उसका लिख, उसको लिख, उसका मानक रूप, रूप होता है A x square plus B x plus C बराबर जीरो। तो ये इसी को फॉर्म में है, तो यहाँ पर इसका कोफिशिएंट यानी कि गुणांक लिखा जाएगा। जैसे यहाँ पर एक्स स्क्वायर गुणांक कितना हो गया दो, तो यहाँ लिखेंगे दो। फिर बी का मान कितना हो जाएगा माइनस तीन, यानी एक्स का गुणांक कितना है माइनस तीन ना, तो यहाँ लिखेंगे माइनस तीन, और सी कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है। अब लिखेंगे सूत्र से, मूलों की प्रकृति ज्ञात करना है तो लिखेंगे सूत्र से d बराबर, यानी कि डिस्क्रिमिनेंट भी कहते हैं और या इसे विवेचक भी बोल सकते हैं या विविधकर भी बोल सकते हैं। तो इसका फॉर्मूला होता है B square minus four A C, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, जैसे b का मान कितना है माइनस तीन, तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस तीन, स्क्वायर है तो स्क्वायर, फिर माइनस है तो माइनस, चार है तो चार, गुने ए का मान कितना है दो, तो यहाँ लिखेंगे दो, और सी का मान कितना है पाँच, तो यहाँ लिखेंगे पाँच, बराबर माइनस तीन को दो बार गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, और तीन को दो बार गुना करेंगे तो तीन तिया नौ हो जाएगा, फिर माइनस है तो माइनस, चार दूनी आठ, आठ पंचे चालीस, ठीक है। तो डी बराबर हो जाएगा, यहाँ पर कुछ नहीं है तो किसी किसी का चिन्ह है प्लस का है, तो प्लस माइनस क्या होता है माइनस होता है, तो क्या करेंगे घटाएंगे, चालीस में से नौ घटाएंगे तो कितना हो जाएगा इकतीस हो जाएगा, चिन्ह किसका रहेगा जो संख्या बड़ा हो, तो कितना हो गया माइनस इकतीस, जो जीरो से क्या है छोटा है।
जीरो से क्या है, छोटा है। माइनस इकतीस जो है जीरो से क्या है, छोटा है। और बोल क्या रहा है, मूलों की प्रकृति। यहाँ पर देख लीजिए दिया गया है मूलों की प्रकृति ज्ञात करते लिखेंगे प्रकृति में लिखा जाएगा मूल वास्तविक नहीं है। ये क्या हो जाएगा आंसर फ्रेंड्स, आंसर हो जाएगा, क्योंकि प्रकृति बोला है ना, तो प्रकृति में क्या लिखा जाएगा, मूल वास्तविक नहीं है, हमारा यही क्या हो जाएगा आंसर। अगर माइनस में आए तो, अगर वहीं पर अगर डी का मान, अगर डी का मान अगर प्लस में आ जाए तो हो जाएगा मूल वास्तविक और असमान, और जीरो आ जाए डी का मान तो हो जाएगा आपका मूल वास्तविक और बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर समझते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है two x square minus six x plus three. लिखेंगे हल, two x square minus six x plus three equal to zero. फिर वही ए का मान लिखेंगे, ए का मान कितना हो गया, दो हो गया, बी का मान कितना हो जाएगा, माइनस छः हो जाएगा, जो चिन्ह है फ्रेंड्स वो चिन्ह सहित लिखेंगे, और सी का मान कितना हो गया, थ्री हो गया। लिखेंगे सूत्र से, क्योंकि मूलों की प्रकृति ज्ञात करना है, तो डी बराबर b square minus four a c equal to b का मान कितना है, माइनस छः है, क्या लिखेंगे, माइनस छः का होल स्क्वायर माइनस चार गुने ए का मान कितना है, ए का मान हो गया दो, तो यहाँ लिखेंगे दो गुने सी का मान कितना है तीन, तो यहाँ लिखेंगे तीन। माइनस को दो बार गुना करेंगे तो प्लस हो जाएगा, और छः को दो बार गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा छत्तीस, माइनस चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस। यहाँ डी लिखते जाएंगे क्योंकि डी का मान पहले ज्ञात करना है हमको। आप यहाँ पर छत्तीस पॉजिटिव में है, निगेटिव में माइनस चौबीस है, तो यहाँ क्या करेंगे, प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो क्या करेंगे घटा देंगे। छत्तीस में से चौबीस घटाएंगे तो कितना होगा, छः में से चार गया दो और तीन में से दो गया एक, किस में आ गया, पॉजिटिव में आ गया। इसका मतलब है जीरो से क्या है इसका मान बड़ा है। तो लिखेंगे प्रकृति में मूल वास्तविक और असमान होगा।
ये हमारा क्या हो गया आंसर। तो इस प्रकार क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम लोग प्रकृति ज्ञात कर सकते हैं। अगर परीक्षा में पूछ दिया जाए द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति ज्ञात करें तो इस प्रकार क्या करेंगे हम लोग सोल्व करेंगे। और अगर इससे अच्छे से आप समझ लिए हैं तो इससे आप जो है अपने बुक से और भी क्वेश्चन को देख करके प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको दिया गया है अगर माइनस में आ जाए डी का मान तो क्या हो जाएगा, मूल वास्तविक नहीं होगा। प्लस में है, यहाँ पर कुछ किसी का चिन्ह नहीं है तो क्या है, प्लस में है, तो प्लस में आ जाए तो मूल क्या होगा, मूल वास्तविक और असमान होगा। अगर डी का मान जीरो में आ जाए तो मूल वास्तविक और बराबर होगा। तो इस प्रकार फ्रेंड्स क्या करेंगे हम लोग, उनको सोल्व करेंगे। आशा करते हैं फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।